सोबे सोबे हम लोगों को जाते हुए दिख रहे हैं कावट अरीदवार के रेलवे स्ट्रीशन पर मैं बैट चुका हूँ कार में और बस पांट दस मिनट में हम लोग निकलने वाले हैं मसूरी के लिए तो अब मैं आपको पूरी वादियां दिखाऊंगा क्योंकि देहरादून से मसूरी के बीच में पूरा पहाड़ी एरिया है और बहुत मज़ाने वाले आपको आगे वीडियो में देखो हम लोग बादलों के कितना पास पहुच गए है लोकेशन देखो कितनी प्यारी है यह है टू बैड और यहां से मैं दिखाता हूँ आपको व्यू यह बादल है हमारे बिल्कुल पास में असली चैस का गेम यहां चलेगा इन शॉर्ड में बोला जाए यह जन्नत है इ वोजे यह बहुत अच्छा लगा इंग वोदी जी का है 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 अक है हुसा आपने लुट वैलकम टू मारे ब्लॉब तो फ्रेंट्स आज हम लोग है हरिद्वार में सुहे के बजरह भी छे और आज हम लोग निकल रहे हम से हरिद्वार फे मसूरी के लिए अना मसूरी चल तो अभी हम लोग निकलने वाले हैं थोड़ी दिर में है ट्रेन यहां से तो मसूरी जाएंगे और देखते हैं कि वहां पर हम लोगों को क्या-क्या घुमने को मिलता है अभी मैं आ गया हूं लंगर हॉल में और यहां पर प्योंगा चाय या चुकि हमारी चाय और तूश तो इस रूम खाली कर दी हम लोगोंने पॉल इन अब लोग में आद अभी खाली कर दी है अब लोग जा रहे हैं रेल्वेय स्टेशन पर सभी आजो ओ लेट ho रहे हैं हम लोग जा रहे हैं खूपिया गली से इस गली के बारे मैं किसी को बताना नहीं यह देखो सोबे सोबे हम लोगों को जाते हुए दिख रहे हैं कावड आज है सावन का दूसरा सोमवार और आज के दिन हरिद्वार में बहुत जादा भीड़ोगी बहुत जादा हम लोग यहाँ पर जब आय थे तो इन्होंने हम को पताया सावन के महीने में जो एक कावड लोग आते हैं लगबग दो करोड लोग आते हैं हर बार हरीद्वार में कावड के लिए आज चुके हम लोग हरीदवार के railway station पर यहाँ पर देखो शिव जी की कितनी प्यारी मूरत है और अगर यहाँ से आप देखोगे न शिव जी के उपर बादल कितने प्यारे लग रहे हैं अब ही आए हम लोग यहाँ पर टिकेट काउंटर पर टिकेट लेने हैं अब हम लोग जा रहे हैं station के अंदर और अभी लगबक आदा घंटा लेट है तो जब तक जाएंगे अंदर थोड़ा वेट करेंगे ट्रेन हमारी आ जाएगी हम लोग सीधा जा रहे हैं यहां से आए उपर शांदार वादिया तो फ्रेंट फाइनली आ चुके हमारी ट्रेन और यह हमारे लगन भाई लेट चुके हैं लगन भी यह कैसा लग रहा है अच्छा अच्छा मनी मन में सोच रहे हैं कि यार यह मेरे को पैसों में खाली करवा देंगे पैसे बाटते जा रहे है पैसा बहुत है तो फ्रेंट्स फाइनली हम लोग पहुँच चुके हैं धहरादून के रेलवे स्ट्रेशन पर और यहां से आप हम लोग थोड़ा बाहर निकलेंगे उसके बाद हम लोग करवाएंगे एक गारी जिससे हम लोग जाएंगे मसूरी तो फ्रेंट्स फाइनली आज चुके हम लोग पैस्ट्रेशन के बाहर देखो यह बिल्डिंग बहुत ही शांदर बनी हुए है तो फ्रेंट्स आज चुके हमारी गाड़ी और हम लोग बैठेंगे इस कार में यह बुक करवाई हैं हमने दो तो फ्रेंड्स फाइनली मैं बैठ चुका हूँ कार में और बस पांत दस मिनद में हम लोग निकलने वाले हैं मसूरी के लिए तो अब मैं आपको पूरी वादियां दिखाऊंगा क्योंकि देहरादून से मसूरी के बीच में पूरा पहाडी एरिया है और बहुत मजा आने वा छले चले एख एख अचैए पर जाना चालू है तो फ्रेंड्स आचुका है हम लोग बहुत उचाई पर नीचे सब पूरा दिख रहा है नहीं डेहरादून शहर अभी हम लोग बीच में रुक गए हैं रुक हैं हम लोग शिव मंदिर पे आज सोमवर का दिन है और हम लोगों को यहां पे दर्शन करने को मिलेंगे शिव बहगवान के यह आच्छेम अम लोग शिव मंदिर पे मसूरी रोड डहरादूर और यहां पर मंदर कितना शांदार बना हुआ है तो फ्रेंट फाइनली हम लोग आ चुके हैं श्रीव मंदिर पर लुग अब श्राइब श्राइब अब श्राइब अब लोग अब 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 और यहां पर मिल रहा है परशाइब फ्रेंट्स मैंने कर लिए दर्शन और यहां आके थोड़ा सा मौसम सही हुआ है वरना हम लोगों को हरीद्वार में और देहरादून में बहुत गर्मी लग रही थी क्यों यहां पर मौसम कितना सही है बहुत क्लाइमेट बहुत क्या लग रहा है यहां में फ्रेंटी रंडी अवाँ चल रही है और में आई हारे परशाद किये देगो चाहिए यह ना जा रहा है पहाड़ों का अ हां क्या सीन है अगाए यह पार बल्य करोशाद को यह एंदेटी वीच्टि अगल दो करना भी अट्रस्ते में उगया है बावाल बावाल क्या हो गया है हमारी गाड़ी का आगे वाला पंचर व गया टायर अब बहाईया बदलेंगे इस चैपनी और उसके बाद देखते निकलते हैं खा लेते हैं यह रेट्टा हो गया इतनी दूप लग रही है और पहले मौसम सही था तब तक गाड़ी चल रही थी जैसे गाड़ी खराब हुई है दूप निकलाई है तो गाइस यहां से देखो व्यू कितना शांदार है और पूरा सिटी नीचे है और नीचे आपको रोड द अब हमने मंगा यह मैगी और चाई प्रेंट चाय पीने के बाद मैगी खाने के बाद हम लोग बैट चुके हैं वापस से घाड़ी में घाड़ी हो चुक्ट है सई और अब हम लोग जा रहे हैं मसूरी अब देखो आप पहारों का लुक बिलकुल बादल चिपके हुएं पह कि अब आपको मैं यहां पर देखा हूं बादल हमारे नीचे हैं कि वाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं मसूरे यह देखो व्यू बादल सामने देख रहे हूंगे आपको और अभी हम जा रहे हैं नीचे उतर के थोड़ा होटल के रूम देखने लोकेशन देखो किती प्या तो फ्रेंट सागा हम लोग हुटल में यहां पर देखिए मिल्ग रूम और यहां पर पहले बना हुआ रेश्ट फ्रेंट और यहां से आप देखो समझ में लोग कहां पर खड़ें बहुत उचाही पर तो फ्रेंट्स ये है रूम रूम देखो बहुत शानदार है और ये भी फूर बैड है वेन टू थ्री फूर जैसे हम लोग रुके थे हरीद्वार में और यहां से आपको मैं दिखाता हूँ रूम से व्यू ये देखो पीछे का पूरा ग्रीनरी अच्छा रूम है जीवाला रूम देखो ये है टू बैड और यहां से मैं दिखाता हूँ आपको व्यू ये है असली मजा मसूरी का मैं आप सोचो कि आपको रूम से ये व्यू मिल जाए ये बादल हैं हमारे बिलकुल पास में बहुत शानदार इस बहुत ही शानदार लोकेशन है और मैं तो देखके बहुत खुश हो गया क्योंकि ऐसा व्यू पहले मैंने कभी नहीं देखा कि अपने होटल रूम से हम लोगों को ऐसा व्यू मिल जाए आपको मैंने रूम दिखाए तो रूम हम लोगों उन्हें फाइनल कर दी हमारा पूरा सामान आ गया है यहाँ पर अब हम लोग दो दिन यहीं पर रहने वाले हैं और फूल इंजॉय करने वाले हैं अब मैं चलता हूँ टेरेस पर और आपको टेरेस दिखाता हूँ यहां की टेरेस बहुत यूनिक है यह देखो काईज मलब आप लोग दो आपने लूडो तो फॉरी चैस तो खेला होगा लेकिन असली चैस का गेम यहां चलेगा मालब इधर खड़े होके आराम से खेलो और अपनी अपनी चाल चलते रहो उस्ता है क्यों बटवारा होचुका है यह है कि मेरी क्वीन Mr O originally consequence यह आपको आप गए यहां से देखो यहां यहां पे और मेरे पीछ्छ आप देखो बादल तो आपको बादल दिखने और नीचे देखो बहुत गहराई तक है अब लग चुका हमारा ब्रेकफास्ट पोई आचके हैं सेंडबिच आचुका है और kit राख कि आपको पूरी लोकेशन रिखा दी आ को जहारा है वह शलॉग्ट कैसा लग रहा है जरा मेरे पातलिों में शलॉगम नियोगा झा किया नियुक वह ए स्थिर अपको करतें घопас है नहीं पोई कोई बहुत अएजादार कर दीम अधिया चोह का मेरा मिल गापन यह बीच यह यह भी लिग लगत उख्वां लुप घो चुश reflection करे अम्लों हाश्का रूम में अधर दिखा है माख ड़्या अध्यू दिखा है आई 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 तो फ्रेंट्स थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद अब मैं ऊचुका हूं रेड़ी तो मैंने पेना ब्लू जीन्स और रेड टीशिट नयुक्त स्पेक्स और पीछे आप मौसम देखो मौसम बहुत शांदार हो रहा है बहुत ही थंड शांदर लोकेशन है इसकी लोकेशन में आपको डिस्क्रप्शन में डाल दूँगा अगर आप भी यहां पर आना चाहें तो आ सकते हैं बहुत ही शांदर जगे हैं आई मौसम देखो किता प्यारा हो रहा है पूरे बादल नीचे आ चुके हैं तो फ्रेंट्स अब हम लोग जा रहे हैं कि मार्केट में आपको दिखा हूँगा मसूरी की मार्केट में यहां पर माल रोड बना हुआ है बहुत ही शांदर वहां पर हम ludzi गूमेंगे और अब मैं आपको पूरा सेर करवाने हहां मारकेट का बैच चुके है अम लोगैं और अब अम लोग जा रहे हैं मार माल रोड पे अब मैं आपको दिखाता हूँ यहां का मार्केट है फ्रेंड्स यहां पे भी आपको धुनला धुनला दिख रहा होगा क्योंकि यहां पे भी पूरा बादल है और यह है पूरा यहां का माल रोड मार्केट अब आपको उपर धुनला धुनला दिख रहा होगा क् बादल है तो हम लोग अभी उपर ही चड़ रहे हैं यह हैं नीचे नीचे से आचूके हम लोग और जा रहे हैं उपर उपर मैं आपको दिखाऊँगा पूरा मार्केट बहुत ही शांधर मार्केट बना हुए यहां पर गाइस देखो हम लोग काफी उपर आ चुके हैं और अभी और उपर जाना है यहां का मौसम बहुत शांदार है लोग हरीदवार से बहुत गर्मी-गर्मी से आ है और फिर धहरादून पहुंचे वहां पे भी बहुत गर्मी थी लेकिन यहां पे जो घूमरे हम लोग यहां पे तो यह खड़े हो गए शॉप पर आप यह देखो कि बच्चों की चीज की शॉप है लेकिन वह भी कितनी प्रीमियम है मतलब शांदार है यहां पे शॉप से तनी अच्छी है कि लोग देखके ही अट्रेक्ट हो जाए हैं अभी हम लोग 15 मिनेट के लिए यहां खड़े हो ग देले नीचे आपको देखेगा कुछ लेकिन पीछे कुछ भी नहीं दिखने वाला वह भाई क्या लोकेशन पर आ गए यहां अगर आप लोग भी आना चाहो तो यहां पर जरू आ यहां पर फ्रेंड्स वहां से आगे हम लोग आगे और यह है पूरी मार्केट और बहुत ही शांदार शॉप बनी हुए यहां पर गाइस देखो यहां की मार्केट और सामने देखो अब हम लोग नीचे उतर रहे हैं वह देखो लुक बहुत ही शांदार प्लेस है तो फ्रेंड्स अब हम लोग खाएंगे यहां पर बुट्टा और यह देखो यह स्वीट कोन वाला बुट्टा यह सिकने वाला और यहां पर मैगी वगेरा सब मिल रही है यह देखो बहुत प्यारे प्यारे भुट्टे हैं और बहुत लोग बहुत बुट्टी बहुत ही अच्छा बुट्टा बनाया है सबसे अच्छी चीज है यहां पर हम भुट्टा खाने जिन आंटी से हमने लिए उनका नीचर बहुत अच्छा है यह सिक्रे और भुट्टे हमारे सातियों के लिए यह वाले साति नहीं यह तो खा रहे हैं बाकी पीछे वाले हम लोगों ने ले ली हैं ट्रॉली के टिकेट हम लोग ट्रॉली से जाने वाले हैं बहुत उचाई पे मैं आपको दिखाता हूँ यह देखो यह ट्रॉली आ रहे हैं इफ ट्रॉली से हम लोग जाएंगे ऊपर भी यह ट्रॉली पे किसी को डर तो नहीं लगता लखन बिया चले ना चलो अध्यक साब चले यार ये ट्रॉली ये ट्रॉली आएगी उसके बाद हम लोग इसमें बैठेंगे ट्रॉली में घाएंगे हम लोग पॉप कॉन घाते हुए ये आचुक ये ट्रॉली फ्रेंड्स आपकरन करेंगे टेस्ट अब भूमने आये यार इंजॉय तो करना नवीन भीया क्यों सोसते हो इतना और क्या तो गाइज आचुक ये ट्रॉली बीच में बादा ला रहे हैं पूरे जो आपको वाइट वाइट दिख रहा है ये सब बादल है इसे हम लोग निकल चुके हैं बाहर और आप सामने देखो बिल्कुल बादल ही बादल है बहुत कमफटेबल हो के आगए हम लोग कोई भी रिस्क नहीं थी कोई भी कुछ नहीं था नीचे से बैटने में लग रहा था कि हिलेगी तो डर लगेगा लेकिन एक्दम सेफ है यह ना पे लेडी जाइन बहुत सारी शौक बनी होई हैं यहाँ बहुत ही शांदार एरिया क और यहाँ पर पूरा द्धूनद्धूना सा लग रहा है बादल होंumu के चक्कर में बहुत ही मालब फॉक-फॉक हो रहा हैं यहांनर यह हैड्रेस पाग ci सब मिलतीं ये गेम जोने है, रेस्टोरेंट, कैफे एटलस, इसी ये देखिए हमने मैजिक शॉप और अब जा रहे हैं हम लोग की रिंग्स की शॉप पर, ये कैसे की रिंग्स है, अच्छा मसूरी, ये भी ये कार बगर हमें हैंग कर वकते हैं न, बहुत बढ़िया की रिंग्स है, अब हम लोग जा रहे हैं इसके अंदर, वाह, क्या गाले चल रहे हैं अंदर, उपर बना हुए एक कैफे, और यहां पर देखो, ये है, हांटेड हाउस, और ये गेम, तो फ्रेंट्स यहां से मैंने ले लिया है युवान के लिए गेम, तो ये गेम ले लिया है मैंने युवान के लिए, क्योंकि युवान बहुत दिन से कह रहा था, पापा जब जाओ आप कहीं तो मेरे लिए कुछ लेके आना, तो ये गेम अच्छा लगा पहले हम लोग आये थे इतना नहीं था अब देखो आप पीछे कितना अगया है मतलब इस शॉप से वहां तक नहीं दिख रहा है कुछ भी देखो अब हमको शॉप भी नहीं लिखे प्रॉपर इतना फॉग इतना बादल नीचे आ गया है और उसके बाद हम लोग जा रहे हैं रेटन नीचे पीछे तो भाईया कुछ दिखी नहीं रहा वापस जाने में तो कुछ भी नहीं दिख रहा है इस ट्रॉली से हम लोग पूतर चुके हैं नीचे और अब मैं आपको दिखा हूँगा यहां पर माल रोड यह जो अब हम लोग जिफ रफते जा रहे हैं यह पूरा माल रोड है तो यहां से शुरू होता है फ्रेंट्स माल रोड और यहां पर आप कलेक्शन देखो शॉप्स देखो बहुत ही शांदार बनी हुए है तो फ्रेंट्स यह देखो कितनी शांदार जगे बनी हुए है यह हट देखो बहुत ही शांदार लगए है अब यह हम लोग घूम रहे हैं माल रोड पर और यहां पर शॉप्स देखो कितनी शांदार बनी हुए है यहां से आप सीन देखो मैं थोड़ा सा पीछे हो जाता हूं बैक्ग्राउंड कितना शांदार आ पीछे हो चुपिए टी टाइम सब हम लोग आज चुपिए हैं पापा लाफिंग पर यहां पर बना रहे हमारे लिए लाफिंग देखो यह क्या भी यह नहीं यह शीट काईगी है मैं देगी और इसके उपर क्या डाला आपने अधिल्यमतर नेमा और टाले क्या स्पैसी कितना रखेगा क्या स्पैसी कितना रखेगा स्पैसी नॉर्मल ही रखना यह कहां का आईटम है यह जापान किवेट का है अच्छा तो फ्रेंट्स यह बन रहे हमारी लाफिंग और यह क्या डाला आपने सोया बीन इस्ट इंडिया की टेशा की है और यह क्या डाला क्च्छा मैगी कुछ नया इटम है यह इसके भी एट पीस कर दे अच्छा बेग करेंगी कि इसको नहीं ही रहता है अच्छा स्पून दे देना लैपिंग इसके उपर कुछ डलेगा क्या तो फ्रेंड्स आ चुके हमारी लैपिंग हम लोगों ने टेस्ट किया लाफिंग और फ्रेंड्स बहुत ज्यादा टेस्ट ची था हम लोग आठ जने आठों के आठ ने सब है कि गुल्लक बच्चों के लिए और काफी कुछ और आइटम भी लिया है या चुका है सबी ने ले लिया है और यहां पर खड़े खड़े फ्रेंड्स चालू हो गई है बारिश यहां का मैं ले रहा हूM कुछ बच्चों के लिए अब क्या ले रहा हूं वो इनके लिए सरप्राइज है जब घर जाओंगा तब उनको दूँगा मैं क्यों कि आगर मैं आज दिखा दुँआ क्यों मैं आज नहीं दिखा रहाग इंगा भात यह प्यारे प्यारे अईटम तो फ्रेंट्स फाइनली मार्केट से कर लिए हम लोगों ने शॉपिंग और अब हम लोग जा रहे हैं वापस होटल पे वहाँ पे करेंगे अब हम लोग रैस्ट और होटल में ही खाएंगे पीएंगे इंजॉय करेंगे अब हम लोग आगे यहां पर चार्ट खाने कंवल यह कैसी है और यहां से अपन क्या पर करवा रहे हैं मलग खाने के लिए क्या बूला है पनी टिक अप क्का रहे हैं तो दोनों चीज़े हो रही है फ्रेंड्स फाइनली मैं आज चुका हूँ होटल पे तो मैंने आगे का व्लॉग इफले नहीं बनाये मार्केट में क्योंकि पूरा हम लोग भीग गए मैंने दिखाया था आपको बारिश हो रही है तो हम लोग जैसे तैसे होटल तक पहुंचे है पूरा गीले होते हुए और सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्श वीडियो में तो बबाई टेक केर और कल वाला जो व्लॉग आने वाला है वो बहुत शांदार आने वाला है